हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त आकाश। एक बार फिर से आप सभी का AKASH GK INFORMATION YouTube channel पे स्वागत करता हूं। आज हम लोग sindhu ghati savyata के इम्पोर्टेंट सवालों को देखेंगे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज़रूरी है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे चैनल AKASH GK INFORMATION को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिए। चलिए दोस्तों, अब सवालों की दुनिया में चलते हैं। आज का पहला सवाल है, सब, सबसे पहले कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल खोजा गया था? दोस्तों आपके पास, आपके पास चार ऑप्शन हैं। Option A Harappa, option B Mohenjodaro, option C Lothal, option D Surkondor. अगर दोस्तों आपको इस सवाल का जवाब आता है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर जवाब दीजिए। दोस्तों इसका आंसर होगा option A Harappa. Harappa is the right answer. Harappa के बारे में मैं और भी बहुत सारी चीज़ बताना चाहूँगा कि हड़प्पा से गेहूं और जौ का भी साक्ष्य मिला है। सन 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा शहर को खोजा, खोजा था। रावी नदी के किनारे बसा यह शहर पंजाब के पाकिस्तान में स्थित है। क्वेश्चन नंबर दो, sindhu ghati savyata अनार्य सभ्यता थी क्योंकि? दोस्तों सवाल कह रहा है कि sindhu ghati savyata कौन सी सभ्यता थी? दोस्तों यह एक नगरीय सभ्यता थी। Option number A is the right answer. Sindhu सभ्यता एक शहरी सभ्यता या नगरीय सभ्यता थी। क्वेश्चन नंबर थ्री, हड़प्पा की सभ्यता निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ऑप्शन ए कांस्य युग, ऑप्शन बी नवपाषाण युग, ऑप्शन सी पूरा पाषाण युग, ऑप्शन डी लौह युग। दोस्तों अगर इसका आंसर पता है तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर अपना छोड़िए। दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन ए कांस्य युग। हड़प्पा में लोग कांस्य से परिचित हो गए थे। क्वेश्चन नंबर फोर, sindhu ghati savyata के लोग किसकी पूजा करते थे? आपके पास चार ऑप्शन है। Option A Vishnu, option B Brahma, option C Indra और वरुण, और ऑप्शन डी पशुपति। दोस्तों इसका आंसर होगा option D Pashupati. Pashupati is the right answer. Pashupati के अलावा शिव, वनस्पति, प्राकृतिक, नदी, वन, नाग, सूर्य, पीपल, तुलसी का भी पूजा हड़प्पावासी करते थे।
दोस्तों, sindhu ghati savyata में पुरोहित का आवास तो मिला है, लेकिन शिखर सहित मंदिर का साक्ष्य कहीं भी उपस्थित नहीं है। क्वेश्चन नंबर पाँच, हड़प्पा संस्कृति की मुद्राओं एवं पक्की मिट्टी के कलाकृतियों में किस पशु का चित्रण नहीं किया गया है? दोस्तों, ऑप्शन ए गाय, बी हाथी, सी गैंडा, डी बाघ। दोस्तों, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए गाय। दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से किस विद्वान ने सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता के अवशेषों को खोजा था? Option A sir John Marshall, option B R D Banerjee, option C A Cunningham, option D Dayaram Sahni. दोस्तों, इसका आंसर होगा ऑप्शन डी दयाराम साहनी। इन्होंने सन 1921 में हड़प्पा की खोज कर दी थी। ठीक है दोस्तों, मोहनजोदड़ो की खोज राखल दास बनर्जी ने 1922 में यानी कि 1922 में किया था। क्वेश्चन नंबर सेवन, sindhu ghati savyata की लिपि क्या थी? Option A Brahmi, B Dravidian, C Harappa, D अभी तक सही पहचान नहीं हो पाई है। दोस्तों, sindhu ghati savyata की लिपि की पहचान नहीं की गई है। वहाँ पे पिक्टोग्राफ था, पिक्टोग्राफ, वहाँ पे लोग पिक्टोग्राफ से काम करते थे, pictograph. Question number eight, sindhu ghati की सभ्यता का वृहद स्नानघर किस स्थल पर पाया गया है? Option A Mohenjodaro, option B Harappa, option C Lothal में या ऑप्शन डी कालीबंगा में। दोस्तों, इसका आंसर होगा ऑप्शन ए मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो में वृहद स्नानघर के अलावा अन्नागार, पुरोहित का आवास, सभा भवन, सूती वस्त्र, अग्निकांड, मलेरिया का भी साक्ष्य प्राप्त हुआ है। क्वेश्चन नंबर नाइन, sindhu ghati savyata के अवशेष चिन्ह बतलाते हैं कि लोगों का मुख्य धंधा क्या था? ऑप्शन ए कृषि, ऑप्शन बी पशुपालन, ऑप्शन सी व्यापार या ऑप्शन डी शिकार। दोस्तों, sindhu ghati की सभ्यता के लोग का मुख्य धंधा कृषि था। यहाँ पर नौ प्रकार के फसल के अवशेष प्राप्त हुए हैं।
Question number ten, Sindhu घाटी सभ्यता का पतन बंदरगाह कहाँ था? क्या पतन या sindhu ghati savyata का पतन बंदरगाह कहाँ स्थित है? Option A Lothal, B Harappa, C Ropar, D Banawali. दोस्तों इसका आंसर होगा option A Lothal. Lothal is the right answer. Lothal एक ऐसा शहर है जो दो भागों में नहीं बांटा गया है। दोस्तों यहाँ से चावल, चावल, हाथी और अग्निवेदिका भी पाया गया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, हड़प्पन लोगों की किसकी जानकारी नहीं थी? दोस्तों हड़प्पा होगा, sorry it's my mistake. Harappa लोगों की किसकी जानकारी नहीं थी? कुम्हारों की नाक, ऑप्शन बी आग, सी लोहा, डी गेहूँ। दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन सी लोहा। हड़प्पा लोग लोहा से परिचित नहीं थे, या बोल सकते कि हड़प्पा काल में लोहा का साक्ष्य नहीं प्राप्त हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, sindhu savyata के लोगों के घर किस चीज़ से बने होते थे? कच्ची ईंटों के, ऑप्शन बी पक्की ईंटों के, सी लकड़ी के, डी पत्थरों के। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कच्ची ईंटों के। हम लोग ऑप्शन ए के साथ जाएँगे। sindhu ghati savyata के लोगों के घर कच्ची ईंटों के बने होते थे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? Which was the only city which was not fortified? दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन डी चुनहुदारो। चुनहुदारो एकमात्र शहर था जहां पे दुर्ग नहीं था। Chanhudaro was the only city which was not fortified. Let's go with question number fourteen, हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? ऑप्शन ए कपास, बी धनिया, सी हल्दी, डी चना। दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन ए कपास। कपास is the right answer. कपास इसका आंसर होगा। यहाँ पे कपास के अलावा नौ तरह के फसल के अवशेष प्राप्त हुए हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, हड़प्पा की मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग होता था? ऑप्शन ए लाल, बी काला, सी पीला, डी हरा। डूड सी, सी है पीला, not pizza, it's my mistake, sorry. Option A लाल। हड़प्पा की मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः लाल रंग का उपयोग होता था।
Go with let's go with question number sixteen. किसे मृतकों का टीला नाम से जाना जाता है? Option A Harappa, B Mohenjodaro, C Lothal, D Kalibangan. दोस्तों इसका आंसर होगा बी मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? Option A Kalibangan, B Lothal, C Rakhigarhi, D Mohenjodaro. दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन ए कालीबंगा। कालीबंगा जो है ना दोस्तों, गंगानगर राजस्थान में स्थित है। गंगानगर राजस्थान में यहाँ पे अग्नि पूजा का साक्ष्य भी मिला है, ईंटों का अलंकरण भी मिला है और जोते हुए खेत के साक्ष्य तो मिले ही, जो मैं अभी आपको बता चुका हूँ। दोस्तों एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि पक्की मिट्टी के जो हल थे ना, पक्की मिट्टी के हल के खिलौने, वो आपको बनावली से प्राप्त हुए, जो कि हिसार हरियाणा में स्थित है। क्वेश्चन नंबर एटीन, सैंधव सभ्यता के ईंटों का अलंकरण किस स्थान से मिला है? A Banawali, B Kalibangan, C Harappa, D Ganeriwala. दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा A sorry B Kalibangan. Kalibangan is the right answer, जो मैं पहले ही ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ। Let's go with question number nineteen. किस द्रव्य का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता है या था? सॉरी, ए कांसा, बी सोना, सी सिलखड़ी, डी लोहा। दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन सी सिलखड़ी। सिलखड़ी का उपयोग होता था मुद्राओं के निर्माण के लिए। Question number twenty, last but not the least, निम्नलिखित रूप से किसकी मूर्ति sindhu ghati savyata की महत्वपूर्ण रचना थी? Option A Buddha, B Mahavir, D Narasimha, D नृत्य करती हुई बालिका। दोस्तों इसका आंसर होगा ऑप्शन डी नृत्य करती हुई बालिका, जिसे डांसिंग गर्ल भी बोला जाता है। दोस्तों ये क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन बार-बार, अ, एग्जाम्स में पूछे जा चुके हैं। ठीक है दोस्तों, और एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि हड़प्पा सभ्यता में प्रथम स्थान मातृ स्तूप, मातृ स्तूप था। ओके, सेकंड स्थान पशुपति को दिया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों इसके अलावा भी मैं बनावली के बारे में कुछ बताना चाहूँगा कि बनावली जो है हिसार हरियाणा में है। वहाँ पे पक्की मिट्टी का हल तो मिला है, लेकिन सबसे बढ़िया जौ जो है ना बनावली में ही प्राप्त हुआ है। इसके अलावा भी चार और महत्वपूर्ण सवाल हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं कि हड़प्पा किस नदी के किनारे बसा है। तो दोस्तों हड़प्पा रावी नदी के किनारे है, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे है, लोथल भोगवा नदी के किनारे है, डी कालीबंगा घग्गर नदी के किनारे हैं। दोस्तों ये, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम के पर्पस से, क्योंकि यहाँ से भी बार-बार सवाल देखे गए हैं। Okay friends, thank you for watching this video. I hope आप लोग को वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। मैं आगे भी ऐसे ही हिस्ट्री की वीडियो लाता रहूँगा। दोस्तों इसके साथ साथ मैं कुछ दिनों के बाद मैं आपको ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि ज्योग्राफी के क्लासेस वाइट बोर्ड पे लाऊंगा और पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ लाऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, ज्योग्राफी के बाद मैं पॉलिटी के भी क्लासेस अरेंज करूँगा। ओके फ्रेंड्स, आप मेरे वीडियो को ज़रूर देखिए और लोगों में भी, दोस्तों में भी शेयर करिए। आपकी एग्जाम्स के पर्पज़ से बहुत ही इंपॉर्टेंट।